Welcome to my channel friends. और आज आपके लिए बहुत अच्छा एक एम्पलीफायर मैं लेके आया हूँ। काफ़ी दिनों से मैं इसको बनाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन टाइम की वजह से मैं नहीं इस प्रोजेक्ट को पूरा कर पा रहा था। मेरे नज़रिए से काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट है ये, और ये एक वीडियो में कवर नहीं हो पाएगा, इसलिए दो वीडियोस मैं इसके लिए बनाऊंगा। और आप जानते हैं कि कोई भी प्रोजेक्ट मैं बनाता हूँ तो मेरी कोशिश होती है कि काफ़ी डिटेल में मैं बनाऊँ, ताकि जो भी आदमी उसको देखने वाला है या जो उसे बनाना चाहता है उसे काफ़ी अच्छे तरीके से ये चीज़ें समझ में आ सकें। तो आप देख रहे हैं काफ़ी तगड़ा एम्पलीफायर है ये, 700 वाट आरएमएस का है और इसका कंप्लीट मॉड्यूल आपने देख लिया। ये इसका हाफ बिल्ट मॉड्यूल है। PCB देखिए, आपके मन में ज़रूर क्वेश्चन आया होगा कि PCB में लीजेंड्स वगैरह सारे उल्टे हो गए हैं, तो ये मेरी अपनी मिस्टेक है, इसलिए आप भी अगर PCB ऑर्डर करते हैं तो काफ़ी ध्यान रखिएगा। और मैं आपको बता दूं कि ये एक स्पॉन्सर्ड वीडियो है, JLCPCB ने इसको स्पॉन्सर किया है और ये जो भी PCBs आप देख रहे हैं ये उनके थ्रू ही बनवाई गई है। और आप जानते हैं कि JLCPCB से जो भी PCBs बनती हैं उनकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है। JLCPCB की वेबसाइट से PCB ऑर्डर करना बहुत ही आसान है। आइए देखते हैं किस तरीके से आप ऑर्डर कर सकते हैं। इस एम्पलीफायर को आप घर में तो यूज़ कर ही सकते हैं, वैसे घर के लिहाज से ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, लेकिन बेसिकली एक प्रोफेशनल यूज़ का एम्पलीफायर है और इसको एज ए आउटडोर एम्पलीफायर आप आराम से यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर एक चीज़ मैं बहुत क्लियर कर देना चाहूँगा कि ये डिज़ाइन मेरा नहीं है, ये मैंने नेट से लिया है और ये प्रोफेसर मार्शल लीच का एम्पलीफायर है, जिसको लीच एम्पलीफायर के नाम से जानते हैं। आइए इसकी स्पेसिफिकेशंस देख लेते हैं। इस एम्पलीफायर की आउटपुट पावर लगभग 700 वाट के आसपास में है 4 ओम के लोड पर, और 350 वाट के आसपास में रहेगी आपके 8 ओम के लोड पर। पावर सप्लाई आपको इसको डुअल 50 वोल्ट डीसी से लेकर 80 वोल्ट डीसी तक दे सकते हैं, उसी के अकॉर्डिंग आपको आउटपुट मिलेगी। मैक्सिमम आप इसको प्लस माइनस 110 वोल्ट डीसी दे सकते हैं। फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स 10 हर्ट्ज टू 180 किलो हर्ट्ज तक का है, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। इनपुट सेंसिटिविटी 1.1 वोल्ट है फुल पावर के लिए। Slew rate 35 volt पर माइक्रोसेकेंड है। TSD 0.04% है, गेन 26 dB का है। स्पीकर प्रोटेक्शन अगर आप इसमें लगाते हैं तो 2 सेकेंड के डिले से आपको उसको ऑन करना है। तो ये थी स्पेसिफिकेशन इस एम्पलीफायर की।
ये है सर्किट डायग्राम इस एम्पलीफायर का, तो आइए इसको समझ लेते हैं। अगर आप इन सब चीज़ों को बहुत ज़्यादा डिटेल में जानना चाहते हैं तो एम्पलीफायर डिज़ाइनिंग पर मेरी वीडियो है, कई सारे पार्ट्स में है, उसको आप जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पर इनपुट से स्टार्ट करते हैं वन माइक्रोफैरेड के कैपेसिटर से, और ये एक नेटवर्क बनाया गया है आरसी नेटवर्क, ताकि बहुत ज़्यादा हाई फ्रीक्वेंसी का कंटेंट इसमें इनपुट ना हो सके 390 पीएफ से। और यहाँ पर 2.2 के का एक इनपुट रेजिस्टेंस लगाया गया है। ये सारी चीज़ें मिलकर इस एम्पलीफायर का इनपुट इम्पीडेंस डिसाइड करती हैं। और यहाँ पर एलटीपी पेयर, जैसा कि आप जानते हैं, एलटीपी पेयर में दो Transistor होते हैं। दो एलटीपी Transistor BC546 लगाकर यहाँ पर एक इनपुट पेयर बनाया गया है और अगेन एक BC546 transistor के थ्रू कांस्टेंट करंट सोर्स बनाया गया है इस डायोड की हेल्प से, और ये पॉजिटिव सप्लाई से आपको जुड़ा हुआ है। तो यहाँ से इस एलटीपी सोर्स को पॉजिटिव सप्लाई यहाँ से मिल रही है, जो कि करंट रेगुलेटेड है। और यहाँ पर इस सर्किट को आप ध्यान से देखेंगे तो ये इसका सेंटर पॉइंट है, और अगर आप देखेंगे तो जैसा कि ऊपर सर्किट बना हुआ है ठीक वैसा ही सर्किट नीचे भी बना हुआ है। तो एक तरीके से एक सिमेट्रिकल एम्पलीफायर का सर्किट है। जो चीज़ें ऊपर लगी हुई हैं वही ठीक चीज़ें नीचे भी लगी हुई हैं। और एक नॉर्मल एम्पलीफायर में आप जानते हैं कि एक सिंगल इनपुट स्टेज होता है, लेकिन ये एक सिमेट्रिकल एम्पलीफायर है। तो यहाँ पर सारा का सारा आपका एलटीपी और वीएस स्टेज जो है डबल टाइप में बनाया गया है। तो ये भी इसका एक एलटीपी स्टेज है और ये भी एक इसका एलटीपी स्टेज है। तो एक एलटीपी आपका ये हो गया और दूसरा एलटीपी ये हो गया। दूसरे लोअर साइड के एलटीपी के लिए BC556 transistor use किया गया है और उसके लिए भी कांस्टेंट करंट सोर्स में BC556 use किया गया है। बाकी 20 वोल्ट के दो जीनर डायोड लगाए गए हैं और ये 2.2 के का रेजिस्टेंस ऊपर और नीचे इसके थ्रू पॉजिटिव सप्लाई मिलती है इस डायोड को और इसके थ्रू निगेटिव सप्लाई मिलती है। डायोड उसको ड्रॉप करता है। इस, इस तरह से इन दोनों Transistor के बेस को एक कांस्टेंट वोल्टेज मिलती है और उसके रिजल्ट में ये कांस्टेंट करंट्स की सप्लाई इन बेस पेयर के Transistor को यानी कि एलटीपी पेयर्स को देते हैं। इस एम्पलीफायर को जब भी आपको बनाना है, एक काम करना है कि ये एलटीपी पेयर के Transistor आपको मैचिंग में लेने चाहिए, यानी कि उनका एचएफई मैच होना चाहिए। इसी तरीके से इन Transistor का भी एचएफई आपको मैच करना है। उसके बाद हम यहाँ से आगे चलते हैं तो ये हमारा वीएस स्टेज है और इसमें वीएस स्टेज भी सिंगल Transistor का ना बना के डुअल Transistor का यूज़ किया गया है ताकि आपको गेन काफ़ी अच्छा मिले। डार्लिंगटन पेयर टाइप में बनाया गया है। तो एक यहाँ पर आपका BC556 है, यहाँ पर ये पुराना सीमेटिक है, इसमें इसमें 470 दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पर MJE 350 या 340 लगेगा, जो भी हो। मेन PCB देखेंगे तो वहाँ से आपको पता चल जाएगा। उसी तरीके से लोअर साइड पर भी एक VAS लगाया गया है। यहाँ पर मिलर कैपेसिटर 10 PF के लगाए गए हैं दोनों Transistor के बेस टू कलेक्टर पर। यहाँ पर एक Transistor BD140 के थ्रू बायस स्प्रेडर बनाया गया है, जो कि आपके आउटपुट Transistor की हीट को सेंस करता है और उसी के अकॉर्डिंग बायस को ऑटोमेटिक चेंज करता रहता है।
यहाँ से आप बायस वोल्टेज एडजस्टमेंट भी कर सकते हैं, लेकिन इस सर्किट में ऑफसेट वोल्टेज एडजस्ट करने के लिए कोई भी प्रीसेट नहीं दिया हुआ है। लेकिन इस सर्किट में डीसी ऑफसेट बहुत ही कम आता है और बिकॉज दोनों स्टेज आइडेंटिकल हैं तो एक तरीके से अपने आप डीसी ऑफसेट को बैलेंस कर लेता है। उसके बाद ये Transistor और डायोड का नेटवर्क जो बीच में लगा हुआ है, ये वी आई लिमिटर है। ये चार ओम या आठ ओम पर किक इन बिल्कुल ही नहीं करता है जब इस एम्पलीफायर को आप टू ओम पर चलाएंगे। और यहाँ पर मैं बता दूं कि ये एम्पलीफायर टू ओम स्टेबल है। 80 वोल्ट तक की सप्लाई से आप इसको टू ओम पर चला सकते हैं, लेकिन ऐसा अवॉइड कीजिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि इस कंडीशन में ये वी आई लिमिटर आपका काम करने लगेगा और आउटपुट पावर को रिस्ट्रिक्ट कर देगा। उसके अलावा अगर आउटपुट आपकी शॉर्ट वगैरह हो जाती है तो उस कंडीशन में ये वी आई लिमिटर काम करता है। तो ये वी एस स्टेज से निकलकर हमारा प्री ड्राइवर स्टेज में पंद्रह जीरो पैंतीस, पंद्रह जीरो तैंतीस Transistor लगे हैं, दोनों साइड में, अपर साइड में और लोअर साइड में। वहाँ पर सिग्नल जाता है, यहाँ पर ये सिग्नल एम्पलीफाई होकर फिर एक बावन सौ Transistor में ऊपर और उन्नीस तिरालीस Transistor में नीचे जाता है। तो यहाँ पर जो आउटपुट स्टेज यूज़ की गई है वो T E F output stage use की गई है। ट्रिपल इमीटर फॉलोअर इसको बोलते हैं। इसके बारे में अपने लास्ट एम्पलीफायर डिज़ाइनिंग की वीडियो में थोड़ा सा मैं आपको बता चुका हूँ। तो टी ई एफ स्टेज काफ़ी अच्छा होता है क्योंकि टी ई एफ स्टेज की वजह से आपके प्री ड्राइवर्स पर ज़्यादा लोड नहीं पड़ता है और बहुत ज़्यादा लोड पड़ने पर भी हमारे एम्पलीफायर की गेन कम नहीं होती है। तो जो ये नेक्स्ट हमारे बावन सौ और उन्नीस तिरालीस है, ये अगेन मेन ड्राइवर के रूप में काम करते हैं और ये मेन ड्राइवर आपको आगे एट पेयर के Transistor आपके फाइव टू डबल ज़ीरो और वन नाइन फोर थ्री आउटपुट में लगे हैं, जो कि एट हंड्रेड वाट की आउटपुट आराम से ले सकते हैं। इन एट पेयर्स को ड्राइव करने के लिए five two double zero one nine four three transistor का ही यूज़ किया गया है। कभी भी इसका ड्राइवर सेक्शन भी ओवरलोड नहीं होता है, बड़े आराम से ये एक Transistor जो है दस Transistor को ड्राइव कर देता है। आउटपुट Transistor के बेस पर भी यहाँ रजिस्टर्स का यूज़ किया गया है ताकि अगर थोड़ी बहुत इनके एच एफ ई में मिसमैच हो तो वो मैचिंग आपकी हो जाए। उसके बाद आपके इमीटर पर जो आउटपुट रेजिस्टेंस लगाई गई हैं वो point four seven ohm three watt या फाइव वाट की कार्बन या वायर वाउंड जो भी है आप लगा सकते हैं। आउटपुट में एक इंडक्टर का यूज़ किया गया है जो कि जोबल नेटवर्क का एक पार्ट है। उसके अलावा आउटपुट में डायोड भी लगाए गए हैं जिसे क्लैंपिंग डायोड हम बोलते हैं। तो हाई वोल्टेज ई एम एफ जब स्पीकर के थ्रू बैक ई एम एफ आता है तो उससे इस एम्पलीफायर को ये प्रोटेक्ट करते हैं। पावर सप्लाई किस तरीके से बनाना है ये भी डिटेल मैं इसी वीडियो में आपको बता दूंगा। इस तरीके से एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन था इस सर्किट का, और ये सर्किट बहुत ही फेमस है ऑडियो वर्ल्ड में। काफ़ी Professional Amplifier इस सर्किट के बेस पर बने हैं। Professor W Marshall Lee junior ने इस सर्किट को डेवलप किया था और यूएसए की कई सारी यूनिवर्सिटीज़ में एज ए प्रोजेक्ट इस एम्पलीफायर को लिया जाता है। तो इस नज़रिए से काफ़ी अच्छा है और एक और काफ़ी पुराने टाइम से ये एम्पलीफायर एक इंडस्ट्री स्टैंडर्ड है। और इस एम्पलीफायर के सर्किट को चूज़ करने का रीज़न भी मैं आपको बता देता हूँ। जब मैंने डिसाइड किया कि मुझे एक हाई पावर का एम्पलीफायर बनाना है तो मेरे दिमाग में एक बात हमेशा से थी कि मुझे एक ऐसा एम्पलीफायर बनाना है जिसे मैं होम यूज़ में भी ले सकूं, उसकी इतनी अच्छी क्वालिटी हो, लो लेवल की लिसनिंग भी मैं करूं तो काफ़ी अच्छी ऑडियो परफॉर्मेंस मिले, और हाई लेवल की लिसनिंग मैं करूं यानी कि हाई पावर आउटपुट जब लूं तब भी उसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। तो इन सारे स्टैंडर्ड्स पर ये एम्पलीफायर का सर्किट काफ़ी अच्छा उतरता है। अगर आप इसको एज ए होम एम्पलीफायर भी यूज़ करते हैं, आप इसको प्लस माइनस फिफ्टी सिक्सटी वोल्ट की डीसी सप्लाई दीजिए और तीन चार या दो दो Transistor आप आउटपुट में यूज़ कीजिए, तब भी ये काफ़ी अच्छा काम करेगा। इसके अलावा एक ये एक स्केलेबल एम्पलीफायर है। इसी सर्किट पर आप विदाउट एनी मॉडिफिकेशन 15 पेयर तक के आउटपुट Transistor लगा सकते हैं और प्लस माइनस 110 वोल्ट तक की सप्लाई दे सकते हैं। उस कंडीशन में ये एम्पलीफायर आराम से ग्यारह बारह सौ वाट की आरएमएस आउटपुट दे देगा, क्लास ए बी में भी काफ़ी अच्छे टीएसडी पर। तो आप पर डिपेंड करता है कि किस तरीके से आपको इस सर्किट को यूज़ करना है। लेकिन मैं यहाँ पर बार बार बताना चाहूँगा कि जो लोग भी वीडियो देख रहे हैं, ये सर्किट वगैरह जो हैं एम्पलीफायर के, इनको आप होम यूज़ के लिए बनाइए, लेकिन इनका कॉमर्शियल एक्सप्लॉयटेशन मत कीजिए, क्योंकि जिसने भी इस एम्पलीफायर को डेवलप किया है ये उसका कॉपी राइट है। तो आइए इसकी PCB के बारे में देख लेते हैं, कैसी PCB मैंने डिज़ाइन की थी। इसका डायमेंशन आप देख ही रहे हैं, 97 इंटू टू सेवेंटी टू एम एम है, काफ़ी बड़ी PCB है। और इस PCB को मैंने 100% खुद से क्रिएट नहीं किया है, थोड़ा बहुत मैंने मॉडिफाई ज़रूर किया है। आ, कुछ अलाइनमेंट वगैरह था वो मैंने किया है। अगर आप लीच 700 Watt Amplifier या लीच डबल बैरल एम्पलीफायर करके खोजेंगे तो आपको बहुत सारे वर्जन्स मिल जाएंगे। ये सिंगल साइड PCB है, लेकिन मैंने जब इसको ऑर्डर किया था, जो भी ये लीजेंड्स की मार्किंग देख रहे हैं, मैंने कॉपर साइड में करा दी थी। यहाँ पर इनपुट स्टेज में जितने भी आपके रेजिस्टेंस वगैरह लगे हैं सभी हाफ वाट की यूज़ कीजिए, क्योंकि काफ़ी हाई वोल्टेज पर ये एम्पलीफायर चलता है। और यहाँ पर इनपुट में एक टू वाट का रेजिस्टेंस भी लगा हुआ है, ये ध्यान रखिएगा। ये 2.2 के का 2 वाट का रजिस्टर है जो कि आपके जीनर डायोड के थ्रू वोल्टेज को ड्रॉप करता है। तो यहाँ पर आपकी एनर्जी डिसिपिएट होती है, इसलिए रेजिस्टेंस थोड़ा हीट होता है। उसके अलावा ये जो VAS में आपके Transistor लगे हुए हैं उनकी मार्किंग भी मैंने थोड़ी करेक्ट की है। तो जब भी आप इसको असेंबल कर रहे हैं तो बेस कलेक्टर इमिटर Transistor का जो भी है उसको काफ़ी केयरफुली देख के लगाएं, क्योंकि काफ़ी पावरफुल एम्पलीफायर है ये। कुछ भी मिस्टेक हुई तो आपको आग वगैरह लग सकती है। तो because मैंने भी जब इसको डिज़ाइन किया था तो मैंने मार्केट में जो अवेलेबल हीट सिंक है उनका ध्यान नहीं रखा, लेकिन लकली मुझे एक हीट सिंक मिल गई जिसमें थोड़ा मोड़ा एडजस्ट करके ये एम्पलीफायर लग जाता है। PCB की सारी फाइल्स मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप इसको रीडिज़ाइन करना चाहें तो रीडिज़ाइन भी कर सकते हैं। और जो मैं फाइल डिस्क्रिप्शन में दूंगा वहाँ पर मैंने लीजेंड्स वाली लेयर करेक्ट कर रखी है, तो आप उसको बेहिचक प्रिंट करा सकते हैं। और सिंगल साइड की PCB है, इसका PDF वगैरह भी नेट पे मिल जाता है। अगर आप do it yourself तरीके से बनाना चाहें तो वैसे भी आप इसको बना सकते हैं। इसी एग्जैक्ट बोर्ड को मैंने JLCPCB को ऑर्डर किया था। तो आइए देखते हैं कि हमारा जो PCB आया हुआ है वो कैसा है।
और कुछ इस तरीके की PCB बन के हमारे पास JLCPCB से आई है। PCB की फिनिशिंग काफ़ी बढ़िया है। और आइए चलते हैं अब असेंबली की तरफ। बिल ऑफ मटेरियल की लिस्ट मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। आइए अब एम्पलीफायर को असेंबल करना स्टार्ट करते हैं।
यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ एट थ्री हंड्रेड ओम के रेजिस्टेंस लगे हुए हैं, तो इनको मैं लगा लेता हूँ। थ्री हंड्रेड थर्टी ओम के सारे रजिस्टर्स लग चुके हैं यहाँ पर। ये ट्वेल्व के, ट्वेल्व के, ये टू पॉइंट टू के का टू वाट में आपको लगाना है। यहाँ पर वन पॉइंट टू के लगाना था लेकिन मेरे पास नहीं है तो वन पॉइंट फाइव मैंने लगाया। आप वन पॉइंट टू का ही लगाइए। इनपुट सेक्शन के, ड्राइवर सेक्शन के सभी रजिस्टर्स लग चुके हैं। अब मैं आउटपुट में आता हूँ। यहाँ पर कुछ resistors, base resistors, emitter resistors लगाने हैं। ये सारे रजिस्टर्स मैं लगा देता हूँ। ये सभी एक वाट के रजिस्टर्स हैं, एक वाट का आप लगाइए। एट रजिस्टर्स इधर लगे गए हैं, एक रजिस्टर्स इधर लग गए हैं। ये बेस रजिस्टर्स हैं, टेन ओम वन वाट के या हाफ वाट के आप यूज कर सकते हैं। और अब बारी आ गई पावर रजिस्टर्स की, जो कि आउटपुट पर लगते हैं इमीटर पर Transistor के। तो फाइव वाट के पॉइंट फोर सेवन के स्पेसिफाइड है, पॉइंट जीरो फाइव का आप ले सकते हैं, पॉइंट थ्री थ्री का भी ले सकते हैं। तो मेरे पास पॉइंट फाइव फाइव वाट में अवेलेबल है, तो इनको मैं यूज़ करूँगा। दो लग गया, तीन लग गया। इनकी जगह आप कार्बन रेजिस्टेंस भी टू वाट का यूज़ कर सकते हैं, कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। ये एक साइड का हो गया, दूसरे साइड का भी लगा लेते हैं ऐसे ही। दूसरी रो भी रख चुकी है मेरे पास। तो सोल्डिंग स्टार्ट करते हैं। हमारा आयरन पर्याप्त हीट होना चाहिए। तो अब हमारी रजिस्टर्स की सोल्डिंग हो चुकी है। अभी हम इसकी कटिंग कर लेते हैं ताकि ये सब लेग्स निकल जाए और कुछ क्लीननेस आ जाए। उसके बाद जो भी सोल्डर्स वगैरह बचे होंगे उसको एक बार हम चेक कर लेंगे, और अगर कुछ सोल्डिंग अच्छे से नहीं हुई होगी तो एक बार हम उसको रिवाइज कर सकते हैं। और ये जो लेग्स कट रहे हैं इसको एज ए जंपर हम यूज़ कर सकते हैं। कोई ट्रैक ना कट जाए, ऐसा हमें कटना है, बहुत आराम से काटना है। ट्रैक्स की कटिंग हो चुकी है, इसको एक बार ब्रश से क्लीन कर लीजिए और उसके बाद हम ध्यान से देख लेते हैं कोई ट्रैक छूटा तो नहीं है। अगर कोई ट्रैक छूटा हुआ है तो उसको हम रीसोल्ड कर लेंगे। और इस बोर्ड में one two three four five six छः जंपर हैं, तो यहाँ पे मैंने इन लेग्स को लगा दिया है और अब मैं इसे सोल्ड कर देता हूँ। हंड्रेड एन एफ के सिक्स कैपेसिटर लगे हुए हैं इसमें, तो इस टाइप बॉक्स टाइप के कैपेसिटर हम लगाएंगे। तो हंड्रेड एन एफ के कैपेसिटर मैंने लगा दिए। कुछ इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर हैं वो भी मैं लगा देता हूँ। सारे कैपेसिटर हंड्रेड माइक्रोफैराड हंड्रेड वोल्ट्स के हैं। एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है।
तो ये इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर लग गए मेरे सभी। इनपुट कैपेसिटर वाइमा का मैं लगा रहा हूँ वन माइक्रोफैरेड का, बहुत अच्छी क्वालिटी का होता है। आप 2.2, 4.7, 10 माइक्रोफैरेड तक का लगा सकते हैं। मैं देखूंगा कि इससे परफॉर्मेंस किस तरीके का आता है, फिर अकॉर्डिंगली हम अपग्रेड कर सकते हैं। ये पीएफ टाइप के कैपेसिटर लगा दिए हैं, एग्जैक्ट वैल्यू का ना मिले आसपास के वैल्यू का लगा सकते हैं, कॉम्बिनेशन भी लगा सकते हैं। जैसे यहाँ पर दो मिल दो कैपेसिटर इसलिए लगाए गए हैं कि आपको एग्जैक्ट वैल्यू ना मिले तो कोई भी कॉम्बिनेशन मिला के आप 180 पीएफ के बास बना लीजिए। यहाँ पर देखिए दो कॉम्बिनेशन है, लेकिन मैंने एक बन लगाया है क्योंकि यहाँ पर 47 प्लस 47 प्लस 10 यानी कि 57 पीएफ का है, लेकिन मुझे 56 का मिल गया तो मैंने ये लगा दिया है। तो इस तरीके से इसमें प्रोविज़न दिया गया है बोर्ड में, आप अच्छा कॉम्बिनेशन इसमें लगा सकते हैं। तो आइए इसे सोल्डर कर देते हैं। अब हम कुछ कंपोनेंट मेरे पास नहीं थे जो कि मैं अब मार्केट से लेके आया हूँ। ये मेन सिग्नल Transistor नहीं थे मेरे पास, और इसी बीच में मैंने कुछ ये Transistor माउंट कर दिए जो मेरे पास थे, जैसे कि ये ड्राइवर है और ये प्री ड्राइवर है। यहाँ पर BC546 और BC556 लगता है, वो मैं मार्केट से लेकर अभी आ गया हूँ। जेनर डायोड को बड़ा केयरफुली देख लेना है क्योंकि मिलता नहीं है अक्सर ये। ये जिस तरीके से बैक साइड में मार्किंग है उस तरीके से इसको माउंट करना है, क्योंकि ये डायोड अगर गलत लगे तो आपका काम नहीं करेगा सिस्टम बिल्कुल भी। देखिए एक मैंने यहाँ पर लगा दिया, ये दो जीनर डायोड लगा दिए, और यहाँ पर इसका प्रोटेक्शन का सर्किट है जो मैं अभी नहीं लगा रहा हूँ, बाद में लगाऊंगा इसको। सिग्नल Transistor से इसमें माउंट कर देता हूँ। अभी ये Transistor मैंने लगा दिए हैं और इसको मैच करके लगाना है, और ओरिजिनल Transistor ही लगाइए, डुप्लीकेट मत लगाइए। मैंने सर्च किया तो मुझे ओरिजिनल मिले, फिलिप्स वाले ओरिजिनल लगाइए तभी अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा।
तो इस तरीके से दो मॉड्यूल मैंने तैयार कर लिए हैं और मैं टेस्ट करूंगा। पहले एक मॉड्यूल में मैंने कम Transistor लगाए हैं ताकि इसकी माउंटिंग हमारे हीट सिंक में आराम से हो जाए, और इसको टेस्ट कर लेंगे। जब हमारा टेस्ट ओके आ जाएगा तो प्रॉपर इसको भी माउंट कर देंगे। आप देख रहे हैं किस तरीके से PCB फुली कंप्लीट हुई है, सारे कंपोनेंट लग गए हैं। इसके सारे कंपोनेंट आपको लोकल मार्केट में बहुत आराम से मिल जाएंगे। जेनर डायोड थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है खोजने में, लेकिन बाकी सारी चीज़ें आपको आराम से मिल जाएंगी। कोई भी इसमें ऐसा फैंसी कंपोनेंट नहीं लगा हुआ है जिसको आपको खोजने में कोई मुश्किल हो। अगले वीडियो में मैं आपको डिटेल में दिखाऊंगा कि किस तरीके से हीट सिंक पर इसको फिट करना है, माइका पैड वगैरह लगाने हैं, और इसकी टेस्टिंग और पावर सप्लाई वगैरह भी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा। और ये गिव अवे वीडियो है, इसलिए अपने सब्सक्राइबर को इस PCB बोर्ड का विदाउट एनी कंपोनेंट पांच पेयर्स का मैं गिव अवे करूंगा अगर आप इस वीडियो को देखते हैं, और जैसा कि टर्म्स एंड कंडीशन में आगे बता रहा हूं, ताकि आप भी एक बढ़िया एम्पलीफायर बना सकें। लेकिन उसके लिए शर्त है कि आपको दोनों वीडियोस देखने हैं और दोनों वीडियोस में इस एम्पलीफायर से रिलेटेड कुछ कमेंट आपको करना है। साथ में ही आपको मेरा सब्सक्राइबर होना चाहिए, यानी कि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर रखा हो तभी गिव अवे के पार्टिसिपेंट आप बन सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो आपको काफ़ी अच्छा पसंद आया होगा।
और इस वीडियो को, नेक्स्ट वीडियो को ध्यान से देखिए, बहुत ही अच्छा एम्पलीफायर तैयार होगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो को काफ़ी अच्छा सपोर्ट करेंगे। आपके लिए काफ़ी यूज़फुल एम्पलीफायर साबित होगा, चाहे होम यूज़ हो या प्रो यूज़ हो। तो फ्रेंड्स वीडियो को देखते रहिए और इसी के साथ अगले वीडियो तक के लिए ओके, टाटा एंड बाय।